क्या आपने कभी Financial Plan बनाया है? कभी ना कभी बनाया होगा। क्या वो वर्क किया? ज्यादातर लोगों का Financial Plan work नहीं करता है। हम बड़े जोश से, बड़ी उम्मीदों से बजटिंग करते हैं, सैलरी एक्सपेंसेस काउंट करते हैं और सोचते हैं इतना कमाते हैं, इतना खर्चा होगा, इतना बचेगा, तो उस बचत से मैं आगे जाके ये करूंगा। लेकिन सच बात तो ये है कि वो पैसा बचता ही नहीं है। ज्यादातर लोगों का Financial Plan work करता ही नहीं है। जानते हैं क्यों? दो मेजर रीजन होते हैं। पहला, हम एकदम cut to cut financial plan बनाते हैं कि अगर आज कोई खर्चा हजार रुपए का है तो मैं ये मानता हूं कि साल भर उस हजार रुपए ही लगेंगे, लेकिन कभी उसमें खर्चा ज्यादा हो जाता है। अगर मैं मानता हूं कि फोन बिल मेरे महीने का चार सौ रुपए आएगा तो मैं ये हंड्रेड परसेंट मानता हूं कि अगले दो साल चार सौ रुपए ही आएगा। थोड़ी भी गुंजाइश नहीं रखता, मैं दस परसेंट का मार्जिन नहीं रखता हूं खर्चों में। और कई बार खर्चे अनएक्सपेक्टेड वाले आ जाते हैं, वो जो दस बीस परसेंट आखिरी में बचत हो रही थी जो मुझे इन्वेस्ट करना था वो बचता ही नहीं। एक और मेजर रीजन है क्यों हमारी Financial Planning नहीं चलती, और वो है कि हम what ifs यानी अनहोनियों का, अनदेखे अनसोचे खर्चों का हिसाब या उसके लिए कुछ प्रोविजन नहीं रखते। हम डेली लाइफ में ये प्रोविजन हमेशा रखते हैं। जैसे अगर ट्रेन पकड़नी हो और ट्रेन हो ग्यारह बजे की, घर से स्टेशन का रास्ता हो आधे घंटे का, तो भी हम साढ़े दस बजे घर से नहीं निकलते, हम कम से कम दस बजे घर से निकलते हैं। आधे घंटे का मार्जिन रखते हैं कि प्लेटफॉर्म दूर का हुआ तो, रास्ते में ट्रैफिक मिल गया तो हम फ्लाइट पकड़ने में मार्जिन रखते हैं। हम एग्जाम देने जब जाते हैं तो आधे घंटे का मार्जिन रख के सेंटर पहुंचते हैं। लेकिन Financial Planning में हम पांच दस परसेंट का भी मार्जिन नहीं रखते what ifs का। What if रास्ते में ट्रैफिक मिल गया, लाइफ में हम इसका ध्यान रखते हैं, फिनेंस में भी हमें इसका ध्यान रखना है। एक सिंपल सिनारियो लेते हैं, ये थोड़ा डरावना लगेगा लेकिन इसका ध्यान हमें रखना पड़ेगा। What if एक इंसान एक घर खरीदता है होम लोन पे, और होम लोन लेने के कुछ महीनों बाद अनफॉर्चुनेटली उसकी डेथ हो जाती है। अब क्या होगा? दो सिनारियोज होंगे। एक तो वो सारी होम लोन ईएमआई का जो बर्डन है ना, वो उसके परिवार पे आ जाएगा, और अगर परिवार वो किस्त हर साल अगले पंद्रह बीस सालों तक पटाता नहीं रहा तो वो उस घर पे बैंक कब्जा कर लेगा। घर वालों के सपने बर्बाद, जिसने घर खरीदा था बड़ी उम्मीदों से कि मेरा परिवार खुशी से रहेगा, उसके सपने भी खराब। एक और आउटकम हो सकता है कि फैमिली में कोई मेंबर डबल शिफ्ट काम करके दिन रात अपनी पीठ तोड़ के किसी तरह अगले पंद्रह बीस साल ईएमआई पटाता रहेगा उस इंसान के सपने के लिए जो अब इस दुनिया में नहीं रहा। एक और इंसान जिंदगी भर मेहनत करेगा, एड़ियां घिसेगा। अब ये सुनने में बहुत ही डरावना लगता है, लेकिन ऐसा कभी ना कभी हुआ होगा ना, होता होगा ना। ये what if वाला सिनारियो पॉसिबल है ना? अब देखो, लाइफ के हर सिनारियो के लिए, हर अनएक्सपेक्टेड इवेंट के लिए तो हम तैयार नहीं हो सकते। होने को तो कुछ भी हो सकता है, सबके लिए तैयार हम नहीं हो सकते। दुनिया में हर चीज हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो सब कंट्रोल करने की कोशिश या भगवान बनने की कोशिश हमको नहीं करनी चाहिए। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में हमें कंट्रोलिंग द कंट्रोलेबल्स करना चाहिए और not worrying too much about the uncontrollables करना चाहिए। तो कंट्रोलिंग द कंट्रोलेबल्स में इस सिनारियो में यह होता कि जब वो इंसान होम लोन ले रहा है तो साथ में एक लाइफ insurance भी ले लेता है। ये उसके कंट्रोल में है, डेथ उसके कंट्रोल में नहीं है, लाइफ insurance लेना उसके कंट्रोल में है। अगर वो लाइफ insurance लेता और उसे कुछ हो जाता तो उसके परिवार को ये तकलीफ नहीं उठानी पड़ती, फाइनेंशियल तकलीफ एटलीस्ट, क्योंकि उस होम लोन का पैसा अब insurance कंपनी के पैसों से हो जाता। तो ये प्रॉब्लम, सारी प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं होती, लेकिन ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हो सकती थी ना। जब लाइफ insurance कई तरह की होती है, कोई भी मत ले लेना। लाइफ insurance आपको Term Plan लेना है, term insurance. इस पे मैंने पहले भी कई वीडियो बनाए, लेकिन ब्रीफ में बता देता हूं। Term insurance मतलब आपकी पूरी लाइफ इंश्योर्ड नहीं है, उसका एक टर्म इंश्योर्ड है। कितना टर्म आपको इंश्योर करना है? जब तक उस अर्निंग मेंबर पे फैमिली फाइनेंशियली डिपेंडेंट है। जैसे मान लेते हैं कोई 35 साल का है, उसके 5 साल के बच्चे हैं। अब जब वो इंसान 65 का हो जाएगा तो उसके बच्चे भी 30-35 हो जाएंगे, यानी वो तब वो अपने पेरेंट्स पे फाइनेंशियली डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। तो ऐसे केस में अगर वो अभी 35 का है तो उसको नेक्स्ट 30-35 इयर्स तक का Term Plan लेना चाहिए। अब देखो, एक अच्छी बात यह है कि Term Plan जो है वो अफोर्डेबल भी है। 1 करोड़ का Term Plan आपकी हेल्थ और एज पे डिपेंड करता है, लेकिन ये आपको four seventy three rupees per month में भी मिल सकता है, तो काफी अफोर्डेबल हो सकता है। इसके अलावा 80C में जो 1.5 लाख तक का डिडक्शन मिलता है, जो प्रीमियम आप पे करोगे उस पे ये 80C बेनिफिट भी अवेलेबल होता है। policy bazaar की टीम क्लेम असिस्टेंस के लिए 24/7 अवेलेबल होती है और आपको 10% तक की सेविंग्स भी हो जाती है प्रीमियम में, क्योंकि policy bazaar में कोई मिडलमैन नहीं होता तो प्रीमियम्स थोड़े लो हो पाते हैं। सो अगर आप Term Plan लेना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां जाके आप Term Plan कंपेयर कर सकते हो और ले सकते हो। आज हम 3 रूल डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे आपका Financial Plan work करेगा। तो अब पहले रूल से शुरू करते हैं, कंट्रोलिंग द कंट्रोलेबल्स। अब लाइफ में मैंने कहा हर चीज तो कंट्रोलेबल नहीं है और हर चीज को कंट्रोल करने जाएंगे तो हम फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे और हमारे खर्चे भी बहुत बढ़ जाएंगे। तो कौन सी चीज को कंट्रोल करना है और कौन सी चीज को कंट्रोल नहीं करना है, कौन से कंट्रोलेबल्स के अगेंस्ट मुझे insurance लेना है। सिंपल रूल है, गोल्डन रूल है। वो चीजें जिसके खोने से आपको बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता उसका insurance मत लीजिए।
वो चीज या वो इंसान जिसके खोने से बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है, insurance ले लीजिए। एग्जाम्पल, आपका स्कूटर या कार चोरी हो जाए, फर्क पड़ेगा ना, इंश्योर करिए। आपका जूता चोरी हो जाए, शायद बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, insurance मत लीजिए। कोई बीमार हो जाए या कोई हमारा अनफॉर्चुनेटली चले जाए तो हमें फाइनेंशियली फर्क पड़ेगा ना, अगर वो घर का अर्निंग मेंबर है, insurance लीजिए। हर वो चीज जिसके खोने से आपकी जिंदगी बहुत ज्यादा बदल सकती है, अगर उसके अगेंस्ट insurance लिया जा सकता है, लीजिए। लेकिन कई बार जिन लोगों को ओवर insurance की आदत होती है ना, वो ऐसी छोटी मोटी चीजों का भी insurance लेते हैं जिस चीज को कुछ हो जाए तो भी उनकी लाइफ में फर्क नहीं पड़ने वाला, वो बिना कारण प्रीमियम दे दे के अपना खर्चा बढ़ाते हैं। तो insurance लेना बहुत अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजों के लिए जिसको खोना आप अफोर्ड नहीं कर सकते, जो आपके लिए बहुत वैल्यूबल है। अब देखो, सबसे जरूरी चीज होती है लाइफ। तो आपके घर के अर्निंग मेंबर, अगर आप इस वीडियो में देख रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि जितने भी आपके घर में अर्निंग मेंबर्स हैं उनके पास लाइफ insurance होनी चाहिए। दूसरा, हमें यह समझना है कि लिक्विडिटी और नेटवर्थ दो अलग-अलग चीजें हैं। कई बार ना इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि कोई ऐसा बिजनेसमैन, कोई ऐसा एंटरप्रेन्योर जिसकी कल तक बोला जा रहा था कि ये 2000 करोड़ का मालिक है, 5000 करोड़ का मालिक है, वो अचानक से बैंकरप्ट हो जाता है और सड़क पे आ जाता है। हमें लगता है ऐसा कैसे हो सकता है यार? ये इसलिए कि नेटवर्थ और लिक्विडिटी दो अलग-अलग चीजें हैं। से एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक इंसान की एक कंपनी है जिसका मार्केट, स्टॉक मार्केट में वैल्यूएशन है 100 करोड़। उस आदमी के पास उस कंपनी में 50% हिस्सेदारी है, यानी उसकी नेटवर्थ हो गई 50 करोड़। 50 करोड़ के शेयर्स हैं। अब ये नेटवर्थ है, लिक्विडिटी नहीं, क्योंकि जैसे ही वो अपने शेयर्स बेचने जाएगा थोड़ी बड़ी क्वांटिटी में, मान लो वो सोचता है 50 करोड़ के शेयर है, मेरे को 10 करोड़ चाहिए, मैं 10 करोड़ के शेयर बेचता हूं, बड़ी क्वांटिटी में जब वो शेयर्स बेचने जाएगा ना, तो मार्केट में सबसे पहले तो न्यूज चलेगी कि प्रमोटर अपने शेयर खुद बेच रहा है, जिससे मार्केट ये समझता है कि इसे अपनी कंपनी में भरोसा नहीं है या इसके रिजल्ट खराब आने वाले हैं, कंपनी में कुछ गड़बड़ होने वाली है, और वो शेयर का दाम धड़ाम से बहुत सारा गिर जाएगा, लोअर सर्किट लग जाएगा। यानी पहली चीज तो प्रमोटर चाह के भी अपने सारे शेयर बेच नहीं पाएगा, और जब तक अगर बेचेगा ना, सर्किट खुला थोड़े और बेचे, फिर खुला थोड़े और बेचे, तो 50 करोड़ के शेयर शायद 15-20 करोड़ में बिकेंगे। तो कागज में नेटवर्थ थी 50 करोड़, रियल में लिक्विडिटी मिल पाई 15-20 करोड़, और वो आदमी हो गया बैंकरप्ट, क्योंकि उसको हो सकता है बैंक को 25 करोड़ देने थे और बैंक ने उसको 25 करोड़ लोन दिए थे, ये देख के कि इसके पास 50 करोड़ के शेयर हैं, उसके अगेंस्ट 50% का लोन दे दिया, वो आदमी बैंकरप्ट हो गया।
तो नेटवर्थ और लिक्विडिटी का फर्क है। जब हम हमारे खर्चे हमारी नेटवर्थ के हिसाब से बैंक से लोन लेके बढ़ा देते हैं और उसको पे करने के लिए लिक्विडिटी नहीं होती है, तो हम हो जाते हैं बैंकरप्ट। तो ये ध्यान रखिएगा कि कोई आपको कितना भी लोन दे रहा है, आपकी बैलेंस शीट देख के उसको लेना नहीं है, हमारे पे करने की कैपेसिटी होनी चाहिए तभी उसे लेना है। और अनएक्सपेक्टेड खर्चे आएंगे, ये मान के चलना चाहिए। तो एकदम नेक टू नेक कि मैं महीने का दस हजार बचाता हूं तो साढ़े नौ हजार की ईएमआई ले ली, ऐसा नहीं करना है। ये बैंकरप्ट होने की शुरुआत है। तीसरा, जब आप इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हो ना, तो एक अच्छा बैलेंस रखो between liquid assets and non liquid assets, illiquid assets. दोनों के रीजंस हैं। अगर आप सब कुछ बहुत लिक्विड एसेट में रखोगे तो या तो अगर वो डेट इंस्ट्रूमेंट्स हैं तो रिटर्न कम मिलेगा। जैसे सेविंग्स और करंट अकाउंट में कम रिटर्न होता है, वो ज्यादा लिक्विड है। एफडी में रिटर्न ज्यादा होता है लेकिन आप उसको तुरंत निकाल नहीं सकते, पेनल्टी लगेगी। उसी तरीके से शेयर्स आप तुरंत खरीद बेच सकते हो, जिसके कारण डिसिप्लिन का प्रॉब्लम आता है। वो इतना लिक्विड है कि हम लंबे समय होल्ड ही नहीं कर पाते, हमें बेचने का लालच आ जाता है। जैसे म्यूचुअल फंड्स, कई बार ना आपको टैक्स सेविंग ना भी करनी हो तो non tax saving mutual fund से बेटर होता है उससे सिमिलर टैक्स सेविंग वाला ले लो, उसमें तीन साल आप निकाल ही नहीं सकते, डिसिप्लिन अपने आप आ जाएगा। तो हमें ना बैलेंस रखना है। बहुत ज्यादा अगर पैसा हम लिक्विड एसेट्स में डालेंगे तो हम प्लान के मुताबिक चल नहीं पाएंगे, डिसिप्लिन इश्यू आएगा। लेकिन बहुत ज्यादा पैसा अगर हम इलिक्विड या नॉन लिक्विड एसेट्स में डाल देंगे, जैसे हमने सारा पैसा एनपीएस में डाल दिया या हमने ईएलएसएस म्यूचुअल फंड्स में डाल दिया या एफडी में डाल दिया जिसको हम पहले तोड़ नहीं सकते, ये कंडीशन है, तो जरूरत के समय हम बैंकरप्ट हो जाएंगे और हमारे ये पैसे पड़े रह जाएंगे। तो पैसा था लेकिन हम पे नहीं कर पाए और हम एनपीए हो गए। तो दोनों का सही बैलेंस होना जरूरी है। किसी भी एक एक्सट्रीम पे ना जाइए और आप लिक्विड रहेंगे, आपका Financial Plan ट्रैक पे रहेगा। और आखिर में कई बार ना मुझसे ये सवाल पूछा जाता है कि हम कितना इन्वेस्ट करें। अब देखो, इन्वेस्ट करना तो अच्छी हैबिट है, तो जितना कर सकते हैं करिए, क्योंकि अच्छी चीज पे अपर लिमिट क्यों लगाना। हाँ, एक अपर लिमिट होनी चाहिए कि आप कितना भी इन्वेस्ट करेगा, ये मतलब नहीं है कि आज आप अपनी फैमिली को भूखा रखें, उन्हें घुमाने ही ना लेके जाएं, अपनी बहुत छोटी-छोटी खुशियां भी कॉम्प्रोमाइज करें। जैसे इलिक्विड और लिक्विड एसेट्स का बैलेंस होना चाहिए, उसी तरह फ्यूचर नीड्स और प्रेजेंट नीड्स का भी बैलेंस होना चाहिए। तो प्रेजेंट को कुछ हद तक एंजॉय करते हुए फ्यूचर के लिए प्लानिंग होनी चाहिए। हर मोमेंट भी एंजॉयमेंट हो सके और फ्यूचर भी रिस्क में ना आए, ये बैलेंस करके आपको इन्वेस्ट करना है। ये बैलेंस ध्यान रख के आप जितना ज्यादा कर सकेंगे उतना अच्छा है। लेकिन एक बात फिर से ध्यान रखना, आपकी सेविंग्स सेव हो पाएंगी, आपके इन्वेस्टमेंट्स इन्वेस्टेड रह पाएंगे जब आप लाइफ के अननोन रिस्क के अगेंस्ट इंश्योर्ड रहेंगे। तो प्लीज जाके Term Plan ले लेना, policy bazaar में कंपेयर करके सेविंग्स भी कर लेना। लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। This is pranjal kamra signing off, bye bye.